हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोगों को मैंने लास्ट वीडियो में बताया था कि vbu ने b.ed प्लस b.sc और b.ed प्लस b.a के लिए एक नोटिस जारी किया है एडमिशन के लिए। तो ये एडमिशन जो है मेरिट पे होगा, मैंने उसमें आपको डिटेल में सारा डिटेल उसमें दिया हुआ है। अब हम लोग आज की वीडियो में ये देखेंगे कि कुछ बच्चे की प्रॉब्लम होती है कि मैम जो आपने फॉर्म बताया है वो फॉर्म को अप्लाई करे कैसे, उस फॉर्म को मैं अप्लाई करूँ कैसे, तो हम लोग आज उसी पे बात करेंगे। यहाँ बहुत बड़ी बात नहीं है, बहुत बड़ी इशू नहीं है इसमें, आपको कुछ करना नहीं है। आप vbu के साइट पे आ जाओगे, सर्च करोगे और vbu के साइट पे आ जाओगे। स्क्रॉल करके आप नीचे आओगे और नीचे आते जाओगे। जब नीचे आओगे तो यहाँ पे देखिए आपको दिखाई देगा कि ये कुछ इम्पोर्टेंट नोटिफिकेशन दिखाई देगा। जी बिल्कुल, यही इम्पोर्टेंट नोटिफिकेशन के अंदर आपको वो लिंक मिलेगा जिससे कि आप डायरेक्ट एप्लीकेशन पे जा सकते हैं। अब क्या करना है कि इसको नीचे आना है और नीचे आते हुए आपको ध्यान देना है कि कहाँ पर b.ed integrated कोर्स के बारे में दिया गया है। तो ये रहा आपका apply for integrated b.ed। Integrated means क्या होता है कि b.sc और b.ed दोनों एक साथ आपका होगा, 4 ईयर का कोर्स है। ये Vinoba Bhave University ने जारी किया है। कुछ डेट्स वगैरह जो भी है वो लास्ट वीडियो में मैंने डिस्कस कर दिया है, आप देख लिए हो तो अच्छी बात है, नहीं तो जाके आप देख सकते हैं। अब हम लोग यहाँ पे ये चीज़ देखेंगे कि कैसे अप्लाई करना है। कुछ भी नहीं करना है फ्रेंड्स, इसको टच करना है और हम लोग पहुँच जाएंगे Vinoba Bhave University के साइट पे। सबसे पहले आपको करना है कि ये जो साइड में आपका कुछ यहाँ पे इम्पोर्टेंट जो है वो नोटिस दिया गया है, कुछ इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं, उस इंस्ट्रक्शंस को आपको पढ़ना चाहिए, क्योंकि ये जो इंस्ट्रक्शन है वो integrated b.ed entrance exam form 2021 के लिए ज़रूरी है। तो सबसे पहले यहाँ पे जो इंस्ट्रक्शन है उसमें बात किया गया है कि integrated b.ed एडमिशन 2021 से 25 का जो फॉर्म भरने से पहले दिशा निर्देश को पढ़े। ये तो हम लोग करने ही आए हैं, पढ़े हैं। सेकंड में नए आवेदकों को, जो भी नए यूजर है उसको रजिस्ट्रेशन फॉर न्यू यूजर करना है और क्रिएट यूजर पेज खुल जाएगा जिससे कि आप उस पर पहुंच जाओगे। देखो जैसे कि आपको बताया गया इंस्ट्रक्शन में बिल्कुल उस तरह के फॉलो करोगे तो आपकी फॉर्म आराम से फिल हो जाएंगे और आप कहीं भी मिस्टेक नहीं करोगे।
थर्ड पॉइंट है कि क्रिएट यूजर पृष्ठ के अंतर्गत सभी जानकारी को भरना अनिवार्य है, जिन्हें तरंगित चिन्ह द्वारा इंगित किया गया है। जितने भी स्टार से इंगित किया गया है उनको आपको ज़रूर से ज़रूर फिल करना है। फोर में आपका है कि आवेदक अपना नाम ठीक उसी तरह से दर्ज करेंगे जैसे कि दसवीं बोर्ड में है। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, जैसा टेंथ में है बिल्कुल सेम टू सेम आपको उसी तरह से भरना है, मिस्टेक नहीं करना है। फिफ्थ इंस्ट्रक्शन है कि जिन आवेदकों के पास वैध ईमेल आईडी नहीं है उन्हें नया यूजर बनाने से पहले, आपको यहाँ रजिस्ट्रेशन करने से पहले आपको अपना ईमेल आईडी बना लेना है और पासवर्ड को भी रखना है। भविष्य में जो है पत्राचार संदर्भ में सुरक्षित रखा जाएगा। अब इसकी बात आती है कि थर्ड पॉइंट पे बात आती है कि थर्ड में क्या बोल रहा है, नए यूजर के निर्माण की पुष्टि के लिए नया यूजर है आप तो आपका निर्माण हो रहा है, आपका यहाँ रजिस्ट्रेशन हो रहा है, तो आपका मोबाइल नंबर जो है वो वेरीफाई करेगा, ओटीपी भेजेगा, जिससे कि आपको एक मोबाइल नंबर डालना है, उस पर ओटीपी जाएगा और वेरीफाई होगा। नेक्स्ट है कि आगे बढ़ने से पहले अपने पासपोर्ट आकार का फोटोग्राफ और हस्ताक्षर की स्कैन कॉपी तैयार रखें। क्या रखना है, कलरफुल फोटोग्राफ रखना है पासपोर्ट साइज की, और अपना हस्ताक्षर जो है उसकी स्कैन कॉपी को रेडी रखना है फॉर्म भरते समय। स्कैन की गई जो तस्वीर है, यहाँ पे एक इम्पॉर्टेंट बात दिया गया है कि जो स्कैन की गई तस्वीर है उसका आकार और हस्ताक्षर का आकार अलग-अलग 20 केबी से 50 केबी तथा जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए। हस्ताक्षर केवल काली स्याही के बॉल पेन से किए जाने चाहिए, ऐसा नहीं कि ब्लू पेन से आप कर लीजिएगा, काली स्याही के बॉल पेन से और बॉल पेन से ही करना है। नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है, सारे इंस्ट्रक्शन बहुत ज़रूरी है फ्रेंड्स, ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है फोटोग्राफ और हस्ताक्षर अपलोड करें और फॉर्म भरें। ये तो अपलोड करने के बाद आपको फॉर्म को फिल करना है। क्रिएट यूजर पृष्ठ को पूरा करने के बाद, जो क्रिएट यूजर का पेज है उसको पूरा करने के बाद साइन अप पे क्लिक कर दीजिएगा। सफल लॉगिन प्रणाली के बाद यूजर नेम और पासवर्ड उत्पन्न होगा। जब आप सफलता से लॉगिन कर लोगे तो आपका एक यूजर नेम देगा और पासवर्ड देगा। दिए गए क्रेडेंशियल के साथ लॉगिन करें और भविष्य के उपयोग के लिए पासवर्ड बदले। अगर आप पासवर्ड चेंज करना चाहते हैं तो आप वो भी कर सकते हैं, और वैसे नहीं करना चाहते तो आप उसको रख सकते हैं। भविष्य में जब भी आप कभी फॉर्म वगैरह भरिएगा तो आपको ये पासवर्ड और यूज़र नेम मांगेगा Vinoba Bhave University.
नेक्स्ट है, यह प्रक्रिया पूरी होने के बाद इंटीग्रेटेड b.ed एडमिशन 2021-25 का आवेदन प्रपत्र खुल जाएगा। इतना जो आपका इंस्ट्रक्शन है, इन सभी को जब आप कंप्लीट कर लोगे तब आपका b.ed इंटीग्रेटेड एडमिशन 2021 से 25 जो फोर ईयर कोर्स है इसका फॉर्म खुल जाएगा, आवेदन पत्र खुल जाएगा। आवेदन प्रपत्र जो है उसको सावधानी पूर्वक भरिएगा। यदि आवेदन पत्र भरते समय जेंडर, डोमिसाइल और कैटेगरी में कोई गलत प्रविष्टि करते हुए पेमेंट किया गया है तो उस प्रविष्टियों में सुधार नहीं हो सकता है। मतलब इतना ध्यान देना है आपको कि अगर जेंडर में गलती हो गया, मेल है फीमेल कर दिए है, डोमिसाइल में गलती हो गया या किसी कैटेगरी में गलती हो गया तो फिर वो शुरू पेमेंट होने के बाद फिर वो सुधार नहीं होगा। ऐसी परिस्थिति में आपका आवेदन जो है वो निरस्त माना जाएगा, मतलब उसको रद्द कर दिया जाएगा। इसलिए आप लोग इस बात को ध्यान रखिएगा और इसीलिए हम आज के वीडियो में इस सारे पॉइंट्स को इतना क्लियर किए हैं ताकि आप कहीं भी मिस्टेक ना करें। आई होप स्टूडेंट्स आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी होगी। जब ये पूरा आप कर लोगे तो आप देखोगे कि देखिए यहाँ पे आपको दिया गया है, ये है यूज़र नेम और आईडी दिया गया है, इसको डाल के आपका कार्यक्रम हो जाएगा। Thank you so much for watching this video. Like करना ना भूलें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट वीडियो इससे भी बेहतर और सबसे पहले मिलेगी। Thank you.